आप बोला हैं, आपने राम जी को लाएं, हम खूसे आप क्रिशना जी को लाएं, हम और भी खूसे तरहां हैं मगर कब आप काला धन लाएंगे कब आप अच्छे दिन लाएंगे, कब आप दो करन नोक करि लाएंगे तब हम लोग बहुत खूश होंगे, और भी खूश होंगे, इंसूरंस में 18% GST, यह क्याहां का बात है? यह हेल्थ को मिलना चाहिए, हम लोग टाक्स पेयर है, टाक्स के कारण हेल्थ में मिलना चाहिए, बेनिफिट नहीं मिला, क्यूंग यह दादागिरी नहीं चलेगी, पास 40% उल्थ है और बाकी के 1% लोगों के पास 22% उल्थ है बाकी बच्चा तो क्या बच्चा तो मैं ये बोलना चाहती हूँ गर्मेंट पर्सुइंग दा पॉलिशी फ़र दा कर्पोरेट मास्टर्स हमारे ओडिया में एक बात है गोड़रा गोड़रे माउंस अ लगिले सरी सरी रख के लाभा होई वो एमटी वेसल्स साउंड्स मच फंपा मठ्यारा सब्द वेसी ये जो बॉजेट है ये जैसे लग रहा है कि कुर्सी बचाओ बॉजेट है आप आप हमारे ओडिशा को बॉजेट में डबल एंजिन में डबल घाटा हुआ ओडिशा में लोगों ने कितने विश्वास के साथ बीस भी सांसोद को लोगसभा में निरबाचित करके भेजे मगर हमको कुछी नहीं मिला सर कुछी नहीं मिला बहुत दुखे साथ कहिना पड़ रहा है बिहार को मिला अंदर प्रदेश को मिला हम खुसें बिहार भी हमारे भाई है मगर हम क्या किये हमारा साथ है सोतला बेबार क्यूं हमको क्यूं 20-20 आंसर देने के बाद में हमको क्यूं कोई भी special package नहीं मिला जबके special category status हमारा बहुत 20 साल से हमारा demand है क्यूंकि सबको मालूम है ओडिसा एक natural calamitous facing straight है जहां एक 11 साल में 16 cyclone और super cyclone आ चुके हैं हमने बार बार special category status की demand किये ऐसा नहीं कि हम के है भारतिय जनता पाटी ने अपनी जो manifest बनाया थे 2014 में संकल पपत्र उसमें भी उन्होंने रखा था कि हम जब सरकार में आएंगे तो हम इसको special category status में लाएंगे सरकार में तो आ गया double engine हो गया नितिया आओग में तो आए budget भी मगर कुछ नहीं मिला हमको कुछ नहीं मिला मगर हम फिर भी आसा करते हैं कि आपका ध्यान ओडिसा के उपर रहेगा हम फिर भी डिमांड करते हैं ओडिसा को देखिए क्योंकि अगर special category status ना दिये तो कम से कम special focus status का माननेता दीजिए और matching share हमको ज्यादा दीजिए और एक ब पतिजी एक आदिबासी है हमारी मुख्यमंत्री एक आदिबासी है बहुत सरे यह सरकार में आदिबासियों के काड़ खेले जा रहे हैं मगर आदिबासियों के काड़ खेलने से हमको कोई कोई problem नहीं है कोई problem सुनिए मैं जानती हूँ आपको दुख होगा आप चिलाएंग सटने चाहने हैं नियुक्त आधिवासिक होगा तो उसमें 150 ग्राम जिसमें दिशैंगे और हो जाएगा और हजारों से हजार एकर जो कल्टिवर्टेट एग्रिकल्चर लेंड हो भी डूब जाएगा ये किस आदिबासी का बात करेंगे ये भी तो आदिबासी है हम लोग बार बार बोले हैं पोला बरम बंद कीजिए आंधरा कोई भी पॉब्लिक हीरिंग नहीं हुआ पोला भर में आप उसको सौपड कर रहे हैं क्यों ये दादागिरी नहीं चलेगी सार ये दादागिरी नहीं चलेगी वोड़ी साह अपने हके लड़ाए और आगया भी लड़ेगा मैं फिर भी और एक बार बोलना चाहती हूं कि आप जब क्यांपेंग कर रहे थे तो क्या बोले कि हम 300 यूनिट तक का बिजली फ्री देंगे ये भी एक जुमला है कम का का इलेक्शन खतम हो गया सरकार आ गया मगर ये जुमला का जुमला रहे गया कोई एलेक्टरिशिटी 300 यूनिट का नहीं मिला ठीक है लोगों ने जो किया है उनको तो वही भोगत ना ये बात बोलना चाहती हूं कि क्यों ये बजेट प्रो पिपुल नहीं है सर्वशिख्य अभीजान में बजेट रिडूस हुआ है माइनस 18 परचंट राष्ट्रिया मार्ध्यमिक्या शिख्या अभीजान में माइनस 9 परचंट रिडूस हुआ है ICDS which affect all the school children उसमें माइनस 34 परचंट रिडूस हुआ है मिशन अंगनवाडी रिडूस हुआ है माइनस 5 परचंट PM पोशन रिडूस हुआ है माइनस 45 परचंट PMJSY रिडूस हुआ है माइनस 47 परचंट क्या सारे जगा में सडक हो गया सारे काम हो गया आपने तो बजेट सिनियर सिटिजन लिए कुछ है ही नहीं सिनियर सिटिजन के हेल्थ के लिए कोई इनसुरांस कंप écanmaní नहीं कर रहा है कोई इनवेस्ट नहीं कर रहा है अगर इंसुरांस में 18% GST यह क्या का बात है यह earth ko to milna चाहिए हम लोग taxpayer है टास के का रान health में मिलना चाहिए benefit में नहीं मिला कोई insurance company करने रहा अगर कर रहा है तो 18% GST ले रहा है यह किस का बात है दखे आप आप बोले हैं आपने राम जी को लाए हम खुसे आप कृष्णा जी को लाए हम और भी खुसे मगर कब आप काला धन लाएंगे कब आप अच्छे दिन लाएंगे कब आप 2 करण 9 करी लाएंगे तब हम लोग बहुत खुसे होंगे और भी खुसे होंगे मगर जो आपको खुसी लगता है आप ओहीं करते हैं